Hello and welcome to MM Academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इसमें हम बात करने वाले हैं बगराम एयरबेस के बारे में। नाउ बगराम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एयरबेस है जो आपको अफगानिस्तान में देखने को मिलेगा और हम जूम इन कर रहे हैं बगराम की तरफ। सो बेसिकली ये है अफगानिस्तान और यहाँ पे आपको मिलेगा बगराम एयरबेस। देखो तो ये है। और सिंपली अगर मैं आपसे बात करूँ ना तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एयरबेस रहा है। जब 2001 में अमेरिका ने अफगानिस्तान पे कदम रखा, उसके बाद बगराम एयरबेस को जो है यहाँ पे डेवलप किया गया। मान लो अगर कोई भी अमेरिका का ऑफिसर जो अफगानिस्तान में आ रहा है तो वो सीधे लैंड करेगा बगराम एयरबेस पे। जी हाँ, आप सोच के देखो, अमेरिका ने बहुत ही बड़े लेवल पे यहाँ पे सिक्योरिटी डिप्लॉय करी थी, क्योंकि बगराम एक बहुत ही बड़ा बेस था और बहुत ही इंपॉर्टेंट बेस था अमेरिका के लिए। अमेरिका ने जितने भी ऑपरेशन कंडक्ट किए हैं वो सब इसी बेस से यहाँ पे कंडक्ट किए जाते थे। लेकिन जब फाइनली अमेरिका ने ये बोला कि हम जो है यहाँ से पुल आउट करेंगे, अमेरिका अमेरिका ने अपनी फोर्सेस को वापस बुला लिया, तब ये एयरबेस को हैंडओवर कर दिया गया अफगानिस्तान की फोर्सेस को। लेकिन अफगानिस्तान की फोर्सेस इस एयरबेस को यहाँ पे मेंटेन नहीं कर पाई और फाइनली यहाँ पे यह हुआ कि तालिबान ने इसको कब्जा लिया। अब लेकिन अब तालिबान और चाइना के जो रिलेशन है, चाइना यहाँ पे चाहता है कि तालिबान से रिलेशन उसके बने, क्योंकि इस बगराम एयरबेस को टेक ओवर कर ले चाइना। नाउ देखो, India के प्रोस्पेक्टिव से अगर आप देखोगे तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एयरबेस है, क्योंकि अफगानिस्तान से सबसे पास जो देश है वो है India. India की बॉर्डर जो है अफगानिस्तान से लगती है, जो हमारा पीओके वाला एरिया है उसकी बॉर्डर अफगानिस्तान से लगती है। इसके अलावा चाइना अफगानिस्तान के साथ साथ पाकिस्तान को भी यहाँ पे यूज कर सकता है भारत के अगेंस्ट। और इसके रिगार्डिंग आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा, यह आर्टिकल टाइम्स ऑफ India का है। China trying to take over Bagram air force base, use Pakistan against India. So basically China try कर रहा है कि किसी भी तरीके से बगराम जो एयरबेस है उसको यहाँ पे टेक ओवर कर लिया जाए और इसको हम India के अगेंस्ट में यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और रिसेंटली अमेरिका की जो डिप्लोमेट है Nikki Haley, उनकी ये यहाँ पे स्टेटमेंट है, बगराम एयरबेस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एयरबेस रहा है अफगानिस्तान का। अमेरिका ने जितने भी ऑपरेशन अफगानिस्तान में किए हैं वो इसी बेस से यहाँ पे कंडक्ट किए गए हैं। और अगर चाइना इसको यहाँ पे टेक ओवर कर लेता है तो ये काफ़ी कंसर्न की बात होगी India के लिए, क्योंकि चाइना और हमसे पास में आ जाएगा। चाइना कभी भी जो है हम पे यहाँ पे अटैक, तो क्या चाइना बगराम एयरबेस को टेक ओवर कर पाएगा? अमेरिका को यहाँ पे क्या करना चाहिए और भी जो देश है यहाँ पे उनको क्या करना चाहिए? तो क्या चाइना बगराम एयरबेस को यहाँ पे कैप्चर कर पाएगा? India को यहाँ पे क्या करना चाहिए, अमेरिका यहाँ पे क्या कर सकता है और भी जो allies हैं वो यहाँ पे क्या कर सकते हैं? तो काफी कुछ जो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। उसके पहले just go to Google Play Store, download MM Academy app. आपको क्या करना है, एमएम अकेडमी आपको डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियो लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। नाउ देखो, रिसेंटली जो है ना अमेरिका की जो फॉर्मर एनवॉय है Nikki Haley, उन्होंने यहाँ पे ये स्टेटमेंट दिया कि चाइना यहाँ पे मूव कर सकता है अफगानिस्तान की तरफ। मतलब चाइना यहाँ पे क्लोजली जो है नजर रखा हुआ है बगराम एयरफोर्स बेस पे, जो एक जमाने में अमेरिका यहाँ पे कंट्रोल करता था। देखो, बगराम एयरबेस की अपने आप में एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है। पहले ही रशिया ने इसको बनाया, उसके बाद जब यहाँ पे अमेरिका पहुंचा तो अमेरिका ने इसको पूरी तरीके से यहाँ पे डेवलप किया। अमेरिका ने बिलियंस ऑफ डॉलर जो है यहाँ पे इन्वेस्ट किए, अपने सोल्जर्स यहाँ पे डिप्लॉय किए। लेकिन जब अमेरिका यहाँ से बाहर निकला तो ये अमेरिका ने हैंडओवर कर दिया अफगानिस्तान की फोर्सेस को। लेकिन बाद में यह हुआ कि अफगानिस्तान की फोर्सेस इसको मेंटेन नहीं कर पाई, तो तालिबान ने यहाँ पे इसको कैप्चर कर लिया और आज के समय अफगानिस्तान में आपको तालिबान का ही पूरा रोल देखने को मिल रहा है। और इनकी ये स्टेटमेंट को बहुत ध्यान से पढ़ो। I think they are also making a move in Afghanistan and trying to use Pakistan to get stronger to go against India. So basically Bharat के अगेंस्ट में चाइना यहाँ पे अफगानिस्तान को और पाकिस्तान को दोनों ही को जो है यहाँ पे यूज कर सकता है। देखो, पाकिस्तान तो वैसे भी चाइना का है, पाकिस्तान में चाइना की आपको बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट देखने को मिलेगी। इनफैक्ट इनफैक्ट पाकिस्तान के पास जो एयरक्राफ्ट्स हैं वो भी आपको चाइना में देखने को मिलेंगे और चाइना और पाकिस्तान के काफ़ी अच्छे रिलेशन भी हैं। तो एक बार हम एग्जैक्ट लोकेशन देख लेते हैं बगराम एयरबेस की। सो बेसिकली ये है काबुल जो अफगानिस्तान की कैपिटल है और ये है बगराम। तो काबुल से बिल्कुल पास में ही आपको बगराम एयरबेस देखने को मिलेंगे। यहाँ पे और भी सारे एयरबेस है जैसे मज़ार ए शरीफ, ठीक है, गार्डेस, जलालाबाद, कांधार। तो ये जो है ना, ये सब एक ज़माने में यूएस के एयरबेस रहे हैं। मतलब यूएस जो है उनकी फोर्सेस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, लेकिन अब ये सब जो है तालिबान यहाँ पे कंट्रोल कर रहा है। और देखो, आज तक जितने भी ऑपरेशन हुए हैं अफगानिस्तान में उन सबको इसी एयरबेस से जो है यहाँ पे कंडक्ट किया गया है। सो बेसिकली अफगानिस्तान के लिए ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बेस रहा है। और देखो, मान लो भविष्य में चाइना ने टेक ओवर कर लिया बगराम एयरबेस को, तो एक बहुत ही सिक्योरिटी थ्रेट होगा भारत के लिए, क्योंकि अफगानिस्तान से भारत बिल्कुल पास में है और बीच में आपको पाकिस्तान देखने को मिलेगा और पाकिस्तान भी चाइना का ही है। चाइना की जो है बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है ही पाकिस्तान में। सो बेसिकली भारत के लिए एक बहुत ही बड़ा यहाँ पे थ्रेट है। अगर हम बगराम एयरबेस की हिस्ट्री की बात करें तो इसको जो है बगराम एयरबेस और एयरफील्ड के नाम से जाना जाता है। ये एक अफगानिस्तान का मिलिट्री बेस है और फॉर्मली अमेरिका जब यहाँ पे था तो ये यूएस का सबसे बड़ा मिलिट्री बेस रहा है। अफगानिस्तान में जब तक अमेरिका रहा तब तक अमेरिका ने इसको बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे यूज़ किया और अफगानिस्तान में बहुत सारे जो ऑपरेशन है इसी एयरबेस से यहाँ पे कंडक्ट किए गए। और अगर हम इसकी एग्जैक्ट लोकेशन की बात करें तो जो हामिद करजई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जहां हाल ही में हमको दो बम ब्लास्ट भी देखने को मिले थे और उस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया था, और वहीं से ये करीब 40 किलोमीटर की दूरी पे आपको देखने को मिलेगा और ये साउथ ऑफ बरगम में आपको देखने को मिलेगा। और अगर आप इसकी कनेक्टिविटी देखोगे ना तो सिर्फ ये 40 किलोमीटर दूर है किससे, काबुल से। सो बेसिकली काबुल से ये सिर्फ 40 किलोमीटर की दूरी पे है। और जो यूएस की एनवॉय है Nikki Haley, उन्होंने स्ट्रांगली क्रिटिसाइज किया है प्रेसिडेंट जो बाइडन को, क्योंकि जिस तरीके से एकदम से अमेरिका ने अपनी फोर्सेस को यहाँ पे विड्रॉल कर लिया अफगानिस्तान से। उन्होंने यहाँ पे ये कहा कि अब समय आ चुका है कि अमेरिका को भी जो है यहाँ पे एलाइज बनाना चाहिए, जैसे India, Japan, Australia, इन सबको मिलके यहाँ पे चाइना को काउंटर करना चाहिए और चाइना पे नज़र रखना चाहिए, क्योंकि बिल्कुल पॉसिबिलिटी है कि चाइना कभी भी जो है यहाँ पे टेक ओवर कर सकता है बगराम एयर बेस को। और देखो, बहुत सारे देश यहाँ पे ये समझते थे कि अमेरिका की मिलिट्री जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, अमेरिका बहुत बड़े लेवल पे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करता है अपने सोल्जर्स पे, लेकिन जिस तरीके से एकदम से यहाँ पे पुल आउट कर लिया बाइडन ने, तो हम ये कह सकते हैं कि बहुत सारे देशों का जो भरोसा है वो अमेरिका पे बहुत ज़्यादा कम हो चुका है। और बिल्कुल अब समय आ चुका है कि चाइना को काउंटर करने के लिए एक प्रॉपर एलाइज को जो है यहाँ पे फॉर्म करना चाहिए। और देखो, सिर्फ यहाँ पे चाइना को काउंटर करने की बात नहीं है, अफगानिस्तान में अगर आप देखोगे तो अफगानिस्तान में अब रूल है तालिबान का, तालिबान ग्रो होगा तो यहाँ पे टेररिज्म भी ग्रो होगा, ठीक है। तो जो बहुत सारे आसपास के देश हैं उनको यहाँ पे थ्रेट है, तो बिल्कुल एक प्रॉपरली यहाँ पे अलाइज बनाना चाहिए जिससे हम इन सब सिचुएशन को यहाँ पे कॉम्बैट कर पाएँ। और यही नहीं, जो बड़े देश हैं US, Japan, Australia, Ukraine, India, इन सबको यहाँ पे साथ में आना चाहिए और एक एलाइज यहाँ पे फॉर्म करना चाहिए जिससे प्रॉपरली जो है, मान लो भविष्य में चाइना यहाँ पे अटैक भी करता है तो हम जो है उनको इजीली यहाँ पे काउंटर कर पाए। तो एट लास्ट मैं आपसे यहाँ पे जानना चाहूँगा कि आपको क्या लगता है, क्या चाइना बगराम एयरबेस को यहाँ पे टेक ओवर कर पाएगा? बगराम एयरबेस की पूरी हिस्ट्री मैंने आपको बता दी, पूरी लोकेशन बता दी कि कहाँ पे वो सिचुएटेड है, काबुल से कितनी दूरी पे है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, अमेरिका ने कितने सारे ऑपरेशन जो है इसी एयरबेस से यहाँ पे कंडक्ट किए हैं। और मान लो अगर चाइना इसको टेक ओवर करता भी है तो अमेरिका, India, Japan, Australia और भी जो बड़े देश हैं इन सबको आके यहाँ पे एक एलाइज फॉर्म करना चाहिए कि नहीं, जिससे हम इजीली यहाँ पे चाइना और टेररिज्म दोनों को जो है यहाँ पे काउंटर कर पाएँ। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।